Hello friends, welcome to my YouTube channel SKGUIDANCE। आज हम बात करेंगे what next after 12th arts. Means 10th के बाद कॉलेज में अगर आपने arts stream को चूज़ किया है तो उसमें आपका करियर कैसा रहेगा, उसमें क्या क्या ऑप्शन है आपके पास कोर्सेज से रिलेटेड, वो सब हम देखेंगे, इसमें इन डिटेल में देखेंगे। बहुत लोगों को फ्रेंड्स डाउट्स है कि arts stream अच्छी नहीं है या फिर इसमें करियर अच्छा नहीं है, फ्यूचर ब्राइट नहीं है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। आर्ट्स में भी बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज अवेलेबल है, लेकिन सभी लोगों को इसकी जानकारी नहीं है। और ये आपके इंटरेस्ट पे डिपेंड करता है कि आपका इंटरेस्ट किस में ज़्यादा है या फिर आपका स्किल क्या है, आपका क्रिएटिविटी कितना है, किस में है। तो उसके हिसाब से अगर आप ये course सारे देख लीजिए, then उसके बाद अगर आपको उस पर्टिकुलर course में इंटरेस्ट है तो आप 10th के बाद आर्ट्स ले सकते हो और 12th के बाद में, या फिर आपने ऑलरेडी किया हुआ है तो 12th के बाद में आप उसके हिसाब से करेक्ट course जो है जिसमें आपका इंटरेस्ट है उसके हिसाब से आप चूज़ कर सकते हो। Because बोलते हैं ना कि लाइक करेक्ट टाइम पे डिसीजन लेना और करेक्ट टाइम पे गाइडेंस होना बहुत ज़रूरी होता है ताकि हम उसे चूज़ कर सकें। ओके then video start करते हैं। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल क्लिक कीजिए ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए अब हम डिटेल में देखते हैं course के बारे में। ये चार्ट हम लास्ट में देखते हैं, गो थ्रू करेंगे थोड़ा सा, इसमें अभी इन डिटेल नहीं देखेंगे, पहले एक एक course का इन डिटेल देखते हैं, क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, कैसा course है, क्या है वो। पहला है बैचलर ऑफ आर्किटेक्ट। देखिए, अगर आपको आर्किटेक्ट बनना है या उस फील्ड में जाना है तो आप आर्ट्स के बाद भी जा सकते हो। सिर्फ इसमें एक कंडीशन है कि जैसे कि 12th में आपका मैथ्स और इंग्लिश एक सब्जेक्ट होना चाहिए। ये सब्जेक्ट अगर आपके पास है तो आप बैचलर ऑफ आर्किटेक्ट course कर सकते हो 12th के बाद में। ओके, ये 5 साल का course होता है फ्रेंड्स, डिग्री course होता है। जैसे कि सिविल ड्राफ्टमैन करते हैं हम, iti से करते हैं या फिर डिप्लोमा करते हैं, उसके बाद भी हम बैचलर में जाते हैं डिप्लोमा करने के बाद। लेकिन यहाँ पे आप direct after 12th bachelor of architect कर सकते हो। ये मोस्टली जो बहुत ही अच्छा और हाई लेवल का पोस्ट होता है, इसमें पे स्केल वगैरह बहुत अच्छी होती है, करियर बहुत ही अच्छा होता है। इसमें जॉब स्कोप देखिए, आप डिज़ाइन आर्किटेक्ट या प्रोजेक्ट आर्किटेक्ट या इंटीरियर आर्किटेक्ट एज आप काम कर सकते हो। रिलेवेंट course है, इसमें आप ये बैचलर भी कर सकते हो और आगे आपको मास्टर करना है इसमें वो भी कर सकते हो, या MBA करना है तो वो भी कर सकते हो। ओके, ये course हो गया। दूसरा है BA। BA क्या है? Bachelor of arts. जैसे देखिए हम कॉमर्स करते हैं 12th, उसके बाद में हम BCom करते हैं या फिर हम साइंस करते हैं तो उसके बाद में BSc करते हैं, मीन्स ग्रेजुएशन करना। BCom करने के बाद हम बोलते हैं हमने ग्रेजुएट किया। वैसे ही आर्ट्स करने के बाद में आप BA करोगे तो आप ग्रेजुएट हो जाओगे। तो BA करने के बाद में भी बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं।
बीए में फ्रेंड्स बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, लाइक आपको आपके इंटरेस्ट के हिसाब से अपना सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हो, आपके जो रीजनल लैंग्वेज होते हैं स्टेज वाइज उसके हिसाब से चूज़ कर सकते हो, लाइक इंग्लिश, हिंदी, मलयालम, किसी भी इसमें आप चूज़ कर सकते हो अकॉर्डिंग टू your preference. या फिर इकोनॉमिक्स में geography, history, psychology, social study, literature, politics, economics, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। तो आपको जिसमें भी इंटरेस्ट है, जिसमें आगे आपको अपना करियर करना है, तो उस वो सब्जेक्ट को आप चूज़ करके उसमें कर सकते हो। And you can apply for job in a government sector such as bank, school, administrative job, ये सब आप कर सकते हो। देखिए बहुत सारे वैकेंसीज निकलती है गवर्नमेंट में, तो उसमें रहता है कि अगर आपने डिग्री किया हुआ है आर्ट से या फिर किसी भी रिलेवेंट डिसिप्लिन से, तो आप एलिजिबल होते हो, तो आप उसमें भी अप्लाई कर सकते हो। गवर्नमेंट जॉब भी आप आर्ट्स के बाद में कर सकते हो, वहाँ पे ऑप्शंस होता है। ओके, जॉब स्कोप क्या होता है बीए करने के बाद में? आप टीचर या फिर कंटेंट राइटर या फिर कस्टमर सपोर्ट एग्जीक्यूटिव की तरह आप जॉब कर सकते हो। इसमें क्या course कर सकते हो बीए करने के बाद में? आप बीए करने के बाद में बीएड कर सकते हो अगर आपको टीचिंग लाइन में जाना है, मतलब उसके आगे और 1 साल 2 साल का course, या फिर आप एमए कर सकते हो या फिर आप एमबीए कर सकते हो। बीए करने के बाद में बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं कि आपको आगे अब किस में और course करना है वो कर सकते हो, या फिर अगर आपको सिर्फ ग्रेजुएट करके स्टॉप करना है तो आप उसके बाद जॉब कर सकते हो, चाहे प्राइवेट हो चाहे फिर गवर्नमेंट हो। आप बीपीओ में कर सकते हो, कॉल सेंटर्स में कर सकते हो, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं बीए करने के बाद में। ओके, then third है BBA, it stand for bachelor of business administration. ये course 3 साल का होता है फ्रेंड्स, और जिसमें ये डिग्री course होता है जिसमें मैनेजमेंट ये सबको सिखाया जाता है, include both general business courses as well as advance course भी सिखाया जाता है in different specialization. Job scope क्या है इसमें? मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की तरह आप कर सकते हो, बिजनेस डेवलपमेंट एग्जीक्यूटिव की तरह आप जॉब कर सकते हो। इसमें course क्या है, या तो आप बीबीए करो, बैचलर करो, या फिर इसके आगे आपको मास्टर करना है बीए में बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, तो आप वो भी कर सकते हो। इसमें भी करियर काफ़ी अच्छा है। Then fourth है teacher training, मीन्स आप बीएड कर सकते हो। देखिए आप 12th के बाद में, मीन्स 12th के बाद में डायरेक्टली आप डीएड वगैरह भी कर सकते हो, डिप्लोमा कर सकते हो जो 2 साल का होता है, या फिर बीए करने के बाद में आप बीएड कर सकते हो, बैचलर एजुकेशन course कर सकते हो, या फिर बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन जो होता है पीटी टीचर का, वो उसका कर सकते हो जो 1 साल का होता है, या फिर आप इसमें मास्टर कर सकते हो अगर आपको टीचिंग लाइन में जाना है, प्रोफेसर बनना है, तो आप आगे बहुत सारे एडवांस कोर्सेज होते हैं जो आप कर सकते हो। 12th के बाद भी कर सकते हो और बीए करने के बाद भी आप कर सकते हो। ओके, इसमें भी जैसे आपका course कंप्लीट हो जाएगा आपको तुरंत जॉब वगैरह मिल जाएगी, या तो आप गवर्नमेंट में ट्राई कीजिए, गवर्नमेंट में नहीं मिलती है तो प्राइवेट तो अवेलेबल है और उसमें बहुत सारे ऑप्शंस है, और इसमें सैलरी वगैरह भी एक टीचर की, एक प्रोफेसर की बहुत अच्छी है। ओके, then fifth है होटल मैनेजमेंट। ये course भी फ्रेंड्स बहुत अच्छा है। It's nothing about like कि आपको सिर्फ लाइक कुकिंग है या फिर सर्विंग है, उससे ही उतना ही होटल मैनेजमेंट नहीं होता। उसमें आपको ईच एंड एवरीथिंग सिखाई जाती है, काफ़ी स्किल सिखाया जाता है, कम्युनिकेशन स्किल सिखाई जाती है। जो उसमें मैनेजर्स होते हैं होटल में सब हैंडल करना, हर एक चीज़, वो सब कुछ आपको सिखाया जाता है। और इसमें आपको एक परफेक्ट, आप देखिए बड़े बड़े जो होटल्स होते हैं उसमें जो मैनेजर्स होते हैं उनकी जो पे स्केल वगैरह होती है वो काफ़ी अच्छी होती है और इसमें भी फ्यूचर काफ़ी ब्राइट है। ये 3 साल का course होता है फ्रेंड्स, आप इसे आर्ट्स के बाद में ले सकते हो। उसमें आपको 3 साल में बहुत ही अच्छी तरह से सब कुछ ट्रेनिंग दी जाती है कि कैसे आपको सब कैसे हैंडल करना है, क्या करना है। ओके, ये करने के बाद में भी आपको जॉब इजीली मिल जाती है और पे स्केल वगैरह भी काफ़ी अच्छा होता है। Then sixth है लॉ course. अगर आपको सपोज लॉ में जाना है तो आप आर्ट्स के बाद भी जा सकते हो। देखिए अगर आप बीए करने के बाद करते हो तो आपका टोटल 5 साल का course हो जाएगा। लाइक बीए आपका 3 साल का होगा प्लस 2 साल का आपका एलएलबी हो जाएगा, या फिर आप 12th के बाद भी कर सकते हो डायरेक्ट, जो कि 3 साल का होगा। ओके, एलएलबी भी एक बहुत ही रेप्यूटेड और अच्छा एक course है। इसमें भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। आपको डीपली या स्पेसिफिकली कोई एक लॉ एडवोकेट बनना है, बहुत सारे इसमें होते हैं, लाइक फैमिली, क्रिमिनल, बहुत सारे जो लॉयर्स होते हैं उसमें आप डीपली और एडवांस course करके आप एक अच्छी पोस्ट ले सकते हो। ओके, then seventh है BTTM, means stand for bachelor of travel and tourism management. इसका भी course अगर आपको इसमें इंटरेस्ट हो तो आप ये course कर सकते हो। ये मोस्टली 3 से 4 साल का course होता है। Then eighth है जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन। ये बहुत ही एडवांस course है फ्रेंड्स। आपको पता है अभी करंटली इसका मार्केट काफ़ी अच्छा चल रहा है, क्योंकि जो हमारा मीडिया है जो वो अराउंड काफ़ी ग्रो किया है उसने लास्ट 15 ईयर में। मोर देन 700 न्यूज़ चैनल है और अभी न्यू और भी बहुत सारे न्यूज़ चैनल आ रहे हैं। सोशल मीडिया पे हो जाए या फिर ऑनलाइन हो जाए, न्यू जर्नलिज्म और मास कम्युनिकेशन का काफ़ी डिमांड है। It's nothing about only reporter और राइटिंग, इसमें भी बहुत सारी चीज़ें होती है, एडिटिंग, ईच एंड एवरीथिंग, बहुत लेयर्स होते हैं जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में। जो आप ये course लोगे तो इसमें आपको काफ़ी अच्छी तरह से सब कुछ सिखाया जाएगा और आपका इंटरेस्ट किस में है आप उसके हिसाब से उस स्पेसिफिक चीज़ में जाके आप कर सकते हो। ये भी काफ़ी डिमांडिंग है और इसका मार्केट वैल्यू काफ़ी अच्छा है। आप इसमें डिग्री भी कर सकते हो, डिप्लोमा भी कर सकते हो मास कम्युनिकेशन में। और बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो प्रोवाइड्स करते हैं course. तो आप अगर आप इंटरेस्टेड हो इसमें तो आप इसका कौन से कॉलेजेस को प्रोवाइड कर रही है उसके हिसाब से आप इसमें course करके कर सकते हो। एक प्रोफेशनल course है। Then ninth है graphic designing and animation. Friends ये बहुत ही अच्छा course है और काफ़ी डिमांडिंग है और इसमें करियर फ्यूचर काफ़ी अच्छा है, ब्राइट है। लेकिन एक चीज़ है, आपको इसमें इंटरेस्ट होना चाहिए, आपका क्रिएटिविटी होना चाहिए, आप में स्किल होना चाहिए। अगर आपको इंटरेस्ट है इन सब चीज़ों में, ग्राफिक में, एनिमेशन बनाने में, ये सब चीज़ों में, तो आप ज़रूर ये course कीजिए। देखिए ये होता क्या है, मीन्स एनिमेटेड जो एड्स होते हैं या कुछ भी पोस्टर्स होते हैं जो हम करते हैं, मतलब कोई भी एक मैसेज कन्वे करना through your designing without saying anything. और ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, लोगो बनाना और बहुत सारी, ये प्रोग्रामिंग नहीं है फ्रेंड्स, या फिर सॉफ्टवेयर डेवलपर का course नहीं है, कोडिंग का course नहीं है, उसके लिए दूसरा course है, वो मैं आगे आपको बताऊंगी। लेकिन अगर आपको डिज़ाइनिंग और एनिमेशन में इंटरेस्ट है तो आर्ट स्टूडेंट के लिए बहुत ही बेस्ट course है अकॉर्डिंग टू मी। तो आप ये कर सकते हो। ये ऑलमोस्ट 3 to 4 year का होता है। आप इसमें डिप्लोमा कर सकते हो या फिर डिग्री course कर सकते हो। बहुत सारे कॉलेज है जो प्रोवाइड्स करते हैं course, आप आर्ट्स के बाद में जा सकते हो। इसमें भी फ्रेंड्स पे स्केल वगैरह काफ़ी अच्छा है। आउट ऑफ में अब्रॉड में भी इसका काफ़ी डिमांड है, इंडिया में भी है। अगर आप फ्रीलांस करते हो इसको तो इसमें और भी ज़्यादा आपका इनकम रहेगा कंपेयर टू जॉब। ओके, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ये भी कर सकते हो। Then 10th है BFA, it stand for bachelor of fine arts. ये 3 साल का course होता है फ्रेंड्स। ये डिपेंड करता है आपकी क्रिएटिविटी पे, आप उसके हिसाब से course कर सकते हो। अगर आप में कोई स्किल है, कोई क्रिएटिविटी है आप में है, तो आप इस कर सकते हो। जैसे देखिए course है प्रोफेशनल आर्ट course होता है, वो क्या होता है मीन्स वो अगर आप में कोई स्किल है, कोई कला है, जैसे कि आपका म्यूज़िक में इंटरेस्ट है, डांस में है, एक्टिंग में है, ऐसा कुछ है, तो आपके लिए ऐसे कोर्सेज भी है मीन्स जिसमें आप अपना हॉबी को कन्वर्ट कर सकते हो, उसे आपके करियर उसको उसमें बना सकते हो आप उसको। तो ऐसे कोर्सेज भी अवेलेबल है फ्रेंड्स जो आपको प्रोफेशनली उस चीज़ को सिखाते हैं और आपका करियर उसमें बनाते हैं। तो अगर आप में ऐसी कोई स्किल है, कोई क्रिएटिविटी है आप में, तो आप उसमें भी जा सकते हो और उसको अपना करियर बना सकते हो। ऐसे भी कोर्सेज अवेलेबल है। ओके, then 11th है BFD, it stand for bachelor of fashion designing. आपको फैशन डिज़ाइनिंग में इंटरेस्ट है, आपका क्रिएटिविटी है, तो आप ये course कर सकते हो। इसमें भी काफ़ी अच्छा करियर है और course ड्यूरेशन है इसका 4 साल का। Then 12th है event management. Event management friends, जैसे देखिए कुछ भी पार्टी हो गई, मैरिज हो गया, एनीथिंग कुछ भी ऑर्गेनाइज करना है तो अभी लोग इसको ऑर्डर्स देते हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज को देते हैं। तो आप किसी कंपनी को ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे जॉब कर सकते हो, या फिर अगर आपको काफ़ी आपको नॉलेज है, क्रिएटिविटी है, एक्सपीरियंस है, तो आप खुद का भी बिजनेस सेटअप कर सकते हो, फ्रीलांस अपना ये बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो। इसमें एक ऑप्शन है, आप जॉब भी कर सकते हो और आपका फ्रीलांस वर्क भी कर सकते हो। इसमें भी करियर काफ़ी अच्छा है। चलिए अभी हम ये जो चार्ट है इसको देखते हैं थोड़ा सा। देखिए आप 12th के बाद क्या क्या कर सकते हो। 12th के बाद आप D.Ed कर सकते हो, अगर आपको टीचिंग लाइन में जाना है तो डिप्लोमा कर सकते हो, या फिर आप LLB कर सकते हो। इंटीरियर डिज़ाइनिंग, यस, ये इंटीरियर डिज़ाइनिंग का course आप कर सकते हो, ये मैंने मेंशन नहीं किया उसमें।
ये भी बहुत अच्छा course होता है फ्रेंड्स। ये भी 2 साल का course होता है, डिप्लोमा कर सकते हो। Then आपको इसमें आगे अगर डिग्री करना है तो वो भी कर सकते हो। डायरेक्ट 12th आपका पास होगा, उसके बाद आप इंटीरियर डिज़ाइनिंग के course के लिए जा सकते हो, फैशन डिज़ाइनिंग के लिए भी जा सकते हो, डिप्लोमा course कर सकते हो after 12th। Okay, then BA कर सकते हो, जो कि ग्रेजुएशन होता है, हम 12th के बाद करते हैं वो हम उसमें आप किसी भी सब्जेक्ट में कर सकते हो, मैंने बताया आपको। Then BA में काफ़ी ऑप्शन है, वो हम बाद में देखते हैं। Then BBA कर सकते हो, like bachelor of business administration, या फिर MBA कर सकते हो या मास्टर कर सकते हो। अगर आपको फॉरेन लैंग्वेज में करना है course तो आप diploma in foreign languages after 12th arts कर सकते हो, या फिर BEd कर सकते हो, लेकिन वो BA 4 year का course हो जाएगा आपका कॉम्बिनेशन में। Then अगर आपको BPO में करना है, कॉल सेंटर में करना है, तो वो भी आप कर सकते हो जॉब। बैचलर ऑफ आर्किटेक्ट आप कर सकते हो 12th के बाद में, खाली इतना है कि आपका मैथ्स या इंग्लिश सब्जेक्ट होना चाहिए, तो आप आर्किटेक्ट का course भी कर सकते हो। एयरमैन में भी एंट्री ले सकते हो, लेकिन जो नॉन टेक्निकल डिपार्टमेंट होता है ना उसमें कर सकते हो। या फिर आप बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स में कर सकते हो, उसमें मास्टर भी कर सकते हो फाइन आर्ट्स में, जो कि 2 साल का होता है। Then देखिए BA करने के बाद में क्या क्या ऑप्शंस होते हैं। BA करने के बाद में आप बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन में कर सकते हो, PD teacher के लिए, जो कि 1 साल का course होता है। आप उसमें MA कर सकते हो, MA in mass communication, journalism जो होता है, आप डिग्री course कर सकते हो जर्नलिज्म में एंड मास कम्युनिकेशन में कर सकते हो। आप LLB कर सकते हो, उसमें अगर मास्टर करना है तो आप आगे वो भी कर सकते हो। आप MPSC या UPSC का एग्ज़ाम दे सकते हो अगर आपने BA किया है तो। दूसरा है प्रोफेशनल आर्ट course होता है, BA के बाद में आप कर सकते हो, जैसे कि जो आपका स्किल है, जो आपका क्रिएटिविटी है, आप उसको मूव फॉरवर्ड कर सकते हो, आपके हॉबी को कन्वर्ट कर सकते हो एज अ करियर में, वो भी एक ऑप्शन है। आप BCA भी कर सकते हो फ्रेंड्स, वो मैंने मेंशन नहीं किया क्योंकि बहुत सारे कॉलेजेस में एलिजिबिलिटी होती है 12th science, या फिर अगर आपने कॉमर्स से पास किया है तो उसमें मैथ्स होना चाहिए, तो आप एलिजिबल हो BCA course करने के लिए। BCA क्या है? बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन, जिसमें आप सॉफ्टवेयर डेवलपर या फिर प्रोग्रामर बन सकते हो। वो कोडिंग का course होता है, काफ़ी अच्छा course होता है ये कंप्यूटर एप्लीकेशन का। लेकिन बहुत सारे तो नहीं, लेकिन बहुत कम अवेलेबल है कॉलेज जो आर्ट्स स्टूडेंट को भी लेते हैं, जो उनके ऐसी कोई क्राइटेरिया नहीं है कि आपका साइंस बैकग्राउंड होना चाहिए या फिर मैथ्स का बैकग्राउंड होना चाहिए, वो एडमिशन देते हैं आर्ट्स स्टूडेंट को। लेकिन वो आपको सर्च करना पड़ेगा कि कौन से कॉलेजेस हैं जो लेते हैं आर्ट्स स्टूडेंट को BCA course के लिए। तो ये भी एक ऑप्शन है, अगर आपको इंटरेस्ट है एप्लीकेशन कंप्यूटर एप्लीकेशन में तो आप जा सकते हो। आप BEd कर सकते हो, आप मास्टर कर सकते हो, then event management diploma कर सकते हो, आप सब इंस्पेक्टर का एग्जाम भी दे सकते हो फॉर BSF, CRPF, ICSF के लिए। MJ का course कर सकते हो, MBA कर सकते हो। बहुत सारे ऑप्शन है फ्रेंड्स इसमें। ओके, तो ये हमने कुछ 12 कोर्सेज देखे फ्रेंड्स इन डिटेल की क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, उसकी कोर्सेज क्या है, उसमें उसका फ्यूचर क्या है, करियर का है क्या है, वो सब हमने देखा। तो आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से देखिए कि आपको किस चीज़ में इंटरेस्ट है, आपको आपके स्किल के हिसाब से जाना है या फिर आपको किसी लाइक कंप्यूटर में को इंटरेस्ट है तो आप ग्राफिक या फिर एनिमेशन में जा सकते हो, या फिर आपको होटल मैनेजमेंट में जाना है उसके हिसाब से आप कर सकते हो। बहुत सारे ऑप्शन है फ्रेंड्स इसमें। जॉब भी आपको ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट जॉब अवेलेबल नहीं है, आर्ट्स स्टूडेंट के लिए भी बहुत सारे गवर्नमेंट जॉब अवेलेबल है, आप गवर्नमेंट जॉब भी कर सकते हो, बैंक में कर सकते हो, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। और ऐसा नहीं है कि इसमें करियर अच्छा नहीं है। देखिए जो भी हमारे फिल्म इंडस्ट्रीज़ के हैं like
Directors, singers, dancers, photographer या फिर लॉयर्स, होटल मैनेजमेंट में जो एज अ मैनेजर मैनेजमेंट का काम करते हैं, और लॉयर्स हो गए, जजेस हो गए, बहुत ये सब जो फ्रेंड्स है ये सब अपने एरिया में बहुत ही अच्छा कर रहे हैं। उनका करियर काफ़ी ब्राइट है और काफ़ी अच्छा उनका फ्यूचर है। तो आप देख सकते हो कि सिर्फ साइंस या कॉमर्स लेने से फ्यूचर ब्राइट नहीं होता है, आर्ट्स से भी होता है। और ये आप अपनी जो क्रिएटिविटी है, जो आपका इंटरेस्ट है, उसके बेसिस पे आप कर सकते हो। सो आर्ट्स में भी बहुत सारे ऑप्शन है फ्रेंड्स। I think ये वीडियो देखने के बाद में आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं इससे रिलेटेड कि ये course हम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, इसलिए मैंने वीडियो बनाया है ताकि आपको ऑप्शंस पता चल जाए कि आपके सामने ऑप्शंस क्या क्या है और आपका इंटरेस्ट क्या है। Then accordingly आप उसमें चूज़ कीजिए, उसमें और जानकारी लेके आप उसमें एडमिशन ले सकते हो। रही बात बहुत सारे iti course की, तो उसमें भी बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं कि हम कर सकते हैं कि नहीं। देखिए जो 10th के बाद कर सकते हैं, भले आपने 12th कर लिया है आर्ट्स से, लेकिन जो कोर्सेज 10th के बेसिस पे लेता है, आपको एलिजिबिलिटी 10th है उसका, तो आप वो ले लीजिए और उसमें बाद में आप डिप्लोमा कीजिए पॉलिटेक्निक से और आगे आप उसमें फिर फर्दर एडवांस course कर सकते हो। ऐसे आप डायरेक्शन थोड़ा टर्न करके भी जा सकते हो। अगर डायरेक्टली उसमें डिग्री वगैरह में अगर आपको नहीं मिलता है एडमिशन, तो आप through on the basis of the 10th eligibility आप ले लीजिए और फिर उसमें आप एडवांस course कीजिए और अपना करियर वैसे ही बना सकते हो। अदरवाइज़ बाकी जो ऑप्शंस दिए हैं मैंने, आप उसके अकॉर्डिंगली भी कर सकते हो। I hope आपके डाउट्स क्लियर हुए होंगे, लेकिन फिर भी अगर कोई क्वेरी है, कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं डेफिनेटली आंसर करूँगी। मेरा एम ही ये है कि मैं अगर कुछ भी एक पर्सन की भी अगर हेल्प कर सकूँ और उसे प्रॉपर गाइडेंस मिल सके और उसे देख के वो एक प्रॉपर करियर चूज़ कर सके, तो मेरा ये वीडियो बनाने का जो मेहनत है वो सफल हो जाएगा। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में, उनकी भी हेल्प कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को ताकि आगे आपको वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहे। Thank you friends for watching my channel. All the best.